हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल में नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन, और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों आज है फोर्टीन ऑफ मई 2021 और Infosys के अंदर लगातार न्यूज़ का सिलसिला चलता रहा। आज की डेट पे और एक विस्फोटक न्यूज़ सामने आ चुका है। इस वीडियो में हम इस न्यूज़ के ऊपर थोड़ा सा चर्चा करेंगे और जो कि बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ है स्पेशली Infosys के शेयर होल्डर्स के लिए, और उसके साथ साथ Infosys के अंदर जो मार्केट के एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने भी अपना अपना राय दे रहा है। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में हम सब कुछ डिस्कशन करेंगे एक साथ, और उसके साथ साथ आपका आगे का क्या रणनीति हो सकता है उसके ऊपर भी पूरा चर्चा करेंगे। सो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक देखना ताकि आपको अच्छे से समझ आए। तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए डीमैट अकाउंट नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका डीमैट अकाउंट बन जाएगा। दोस्तों आज फोर्टीन ऑफ मई 2021 और आज एकदम स्टार्टिंग से मार्केट थोड़ा बहुत गिरावट था और Infosys के share price के अंदर भी हमें मामूली सा गिरावट देखने को मिला है। टोटल सात पॉइंट की गिरावट और आधा परसेंट का गिरावट आज की डेट में यहाँ पे देखने को मिल रहा है। दोस्तों आपको याद होगा कल की डेट में जो मैं वीडियो पोस्ट किया था वहाँ पे मैं आपको क्लियर कट जो न्यूज़ के ऊपर चर्चा किया था कि Infosys का जो को फाउंडर है उन्होंने करीबन 100 करोड़ का माल उठाया Infosys के अंदर, और उन्होंने जिस प्राइस रेंज पे उठाया वो था तेरह सौ सत्रह रुपये। मैं आपको वहाँ पे क्लियर कट कहा था, आपको याद होगा कि ये जो रेंज है सत्रह तेरह सौ सत्रह, इसके आसपास दोस्तों Infosys को सॉलिड सपोर्ट मिलेगा। इसके नीचे जाने का चांस मुझे कम ही दिखाई दे रहा है। और आज दोस्तों आपने देख लिया Infosys का share price ये जो तेरह सौ दस या तेरह सौ पंद्रह तक मैक्स टू मैक्स गया था नीचे की तरफ, उसके नीचे नहीं गया और क्लोजिंग दिया कहाँ पे तेरह सौ बीस रुपये के ऊपर, यानी जहाँ पे उन्होंने जो Infosys का को फाउंडर है उन्होंने दोस्तों तेरह सौ सत्रह रुपये पे खरीदा था, उसके आसपास ही क्लोजिंग दिया। और मेरे ख्याल से दोस्तों Infosys का share price इसके नीचे नहीं जाना चाहिए, क्योंकि हर एक शेयर का गिरावट के एक लिमिट होता है और Infosys जैसे क्वालिटी स्टॉक में ये इसके नीचे लेवल्स के नीचे जाना नामुमकिन है। चलिए दोस्तों अब हम जो दो न्यूज़ के ऊपर बात करेंगे फटाफट देख लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ है स्पेशली Infosys के शेयर होल्डर के लिए। दोस्तों ये न्यूज़ का अपडेट है आज की डेट में फोर्टीन ऑफ मई 2021 सुबह साढ़े ग्यारह बजे का ये LATEST NEWS है। तो दोस्तों ये Infosys की शेयर होल्डर के लिए बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ है। देखिए क्या लिखा हुआ है, Infosys ties with R X R Realty to develop a smart office platform running on Microsoft Azure amid COVID nineteen. दोस्तों माइक्रोसॉफ्ट एक बहुत बड़ा कंपनी है, उसका ही एक सब्सिडरी कंपनी माइक्रोसॉफ्ट अजूर, इसके साथ दोस्तों Infosys का एक टाई अप हो चुका है, यानी पार्टनरशिप हो चुका है। क्या पार्टनरशिप, क्या सब कुछ यहाँ पे डिटेल में पढ़ेंगे, क्या क्या सर्विस प्रोवाइड करेगा Infosys वो भी हम डिटेल में पढ़ेंगे। देखिए क्या लिखा हुआ है, Infosys हैज़ पार्टनर्ड, पार्टनर शब्द, या अपने शब्द के ऊपर ध्यान देना, ऑलरेडी पार्टनरशिप प्रपोजल साइन कर चुका है, पार्टनर विथ H R X R Realty to build and deploy a comprehensive award winning smart building health and wellness solution running on Microsoft Azure. Microsoft Azure का ही एक project building health and wellness solution, इसके ऊपर दोस्तों Infosys ने यहाँ पे प्रोजेक्ट मिला है और पार्टनरशिप प्रपोजल साइन कर चुका है माइक्रोसॉफ्ट के साथ। क्या क्या सर्विस प्रोवाइड करेगा यहाँ पे क्लियर कट मेंशन किया है। देखिए, Infosys is proud to have worked alongside RXR Realty and Microsoft to create and deploy an intelligent, ये सारे सर्विस जो जो मैं पढ़ रहा हूँ, to create and deploy an intelligent secure cloud enable scalable solution in just a few month. ये सारे सर्विस दोस्तों प्रोवाइड करेगा Infosys ने माइक्रोसॉफ्ट अजूर को, माइक्रोसॉफ्ट का जो कि एक सब्सिडरी कंपनी है। Will empower and save return to work. तो दोस्तों ये ये सर्विस प्रोवाइड करेगा Infosys. तो दोस्तों मेरे ख्याल से ये बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ है, स्पेशली Infosys के शेयर होल्डर के लिए। और देखिए Infosys के अंदर जो गिरावट चल रहा है उसको लेके दोस्तों मार्केट का एक्सपर्ट्स ने क्या कह रहा है यहाँ पे हम देख लेंगे। देख सकते हो ये न्यूज़ भी आज की डेट पे सुबह दस बजे के आसपास ये न्यूज़ है। देखिए Wipro to TCS expert recommend buy on this IT stocks, यानी विप्रो बोलिए टीसीएस, यहाँ पे विप्रो टू टीसीएस का नाम लिखा हुआ है, यानी विप्रो से टीसीएस कोई भी आईटी सेक्टर का स्टॉक जो भी आज की डेट में गिरावट में चल रहा है, सारे अगर आप देखोगे बड़े बड़े आईटी सेक्टर का स्टॉक, चाहे विप्रो चाहे टीसीएस हो चाहे Infosys हो चाहे एचसीएल टेक हो, ये सारे स्टॉक के अंदर दोस्तों यहाँ पे जो एक्सपर्ट्स है मार्केट के उन्होंने यहाँ पे बहुत ही बुलिश दिखा रहा है, यानी बाइंग का रिकमेंडेशन दे रहा है। तो दोस्तों उसके लेके हम थोड़ा सा यहाँ पे चर्चा करेंगे, थोड़ा सा लेवल्स एंड सपोर्ट के ऊपर बात करेंगे। उसके पहले अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर इनकरेज करना दोस्तों, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके साथ शेयर करने में। दोस्तों सबसे पहली बात देखिए, विप्रो यहाँ पे Infosys के अंदर जब गिरावट आया तब कहाँ से आया था? ये जो लेवल्स है चार चौदह सौ सत्तर रुपये का, जब Infosys ने अपना ऑल टाइम हाई टच किया था एक जो क्वार्टर फोर की रिजल्ट के पहले, उसके बाद लगातार हमें गिरावट देखने को मिला एंड कंसोलिडेशन फिर फिर से करेक्शन। ठीक है, अब देखिए करेक्शन ये जो मुझे लास्ट ये जो देख सकते हो यहाँ पे एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार यहाँ पे जो सपोर्ट लेवल है ये जो तेरह सौ दस से लेके तेरह सौ बीस रुपए का ये जो लेवल है इसके अंदर Infosys को सॉलिड सपोर्ट मिला। सिर्फ आज नहीं, इसके पहले भी हमने देखा है। देखिए इसके पहले जब Infosys के अंदर यहाँ पे तेजी आया था और शेयर प्राइस टच किया था चौदह सौ के लेवल पे, तब देखिए जब नीचे आया था तब ये जो लेवल निकल के आ रहा है दोस्तों तेरह सौ बीस रुपये का, इसके ऊपर सॉलिड सपोर्ट मिला था। और वो कल का न्यूज़ तो आपने तो सुना ही होगा, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ कि Infosys के जो को फाउंडर है उन्होंने खुद Infosys के अंदर शेयर उठाया, कितने अमाउंट का उठाया वो बड़े बात नहीं है, एक्चुअल जो इंपॉर्टेंट बात है उन्होंने क्या प्राइस में उठाया। उन्होंने प्राइस में उठाया तेरह सौ सत्रह। दोस्तों Infosys को मैं अच्छे से ना जानता हूँ ना आप अच्छे से जानते हो, सबसे ज़्यादा अच्छे से जानते हो जो Infosys का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है, जो जो मेंबर्स है।
तो उन्होंने अगर 1317 में माल उठाया, इसका मतलब दोस्तों उन्होंने उस प्राइस को बहुत ही ज़्यादा डिसेंट समझा, बहुत ही ज़्यादा मतलब अच्छा प्राइस समझा, तो उन्होंने उसी प्राइस रेंज के अंदर उठाया। और आज आपने देख लिया Infosys का share price उसी प्राइस रेंज के अंदर ही हमें क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। और मेरे ख्याल से दोस्तों Infosys जैसे क्वालिटी स्टॉक में इसके नीचे गिरना बहुत ही ज़्यादा नामुमकिन है। अगर हाँ मार्केट में बहुत बड़ा कोई क्रैश हो गया, हज़ार पॉइंट गिर गया निफ्टी, तब अलग बात है, बट मार्केट जिस ट्रेंड में चल रहा है मेरे ख्याल से Infosys इस रेंज के अंदर नीचे गिरना बहुत मुश्किल है। अगर बात करें आर एस I index का, बहुत ही ज़्यादा लो हो चुका है, देखिए 40 के अंदर वीक हो चुका है, 40 के अंदर आ चुका है, जो कि आज के थोड़ा बहुत गिरावट के बाद। बात करूंगा इसका छः महीने का चार्ट पैटर्न। देखिए Infosys का share price का क्या मूवमेंट है वो तो मैं आपको बहुत पहले ही समझा चुका हूँ, बट फिर भी यहाँ पे मैं आपको जस्ट यहाँ पे एक लर्न की पर्पस यहाँ पे दिखाता हूँ। देखिए Infosys का share price में जब जब इसका क्वार्टरली रिजल्ट आउट होता है तब तब इसके पहले आप देख सकते हो share price में हमें जंप देखने को मिलता है। और उसके बाद देखिए पहले तो हमने देख लिया कि जंप देखने को मिलता है, बट उसके बाद देखिए करेक्शन भी देखने को मिलता है, ये भी आप इग्नोर नहीं कर सकते, जो कि ये करेक्शन दोस्तों नेचुरली है Infosys के अंदर, ये कोई इंटरनल इशू के वजह से नहीं हो रहा है। ये करेक्शन दोस्तों इसके पहले भी हुआ था, आपने देखा था। यहाँ पे देखिए जब दिसंबर क्वार्टर का रिजल्ट आउट हुआ था Infosys का, उसके बाद देखिए share price में लगातार करेक्शन हुआ और share price एक फ्लैट मूवमेंट में चला लगातार एक महीने। तो बहुत लोग ऐसा होगा कि जो यहाँ पे बहुत ज़्यादा डाउटफुल होके फियरफुल होके share price शेयर को यहाँ पे बेच दिया। बहुत लोग ये भी होगा कि इस लेवल को दोस्तों पोजीशन बना लिया, जो लोग इसी लेवल को पकड़ के फ्रेश पोजीशन बनाया उनके पास दोस्तों आज की डेट में काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट में बैठा है। तो यही जो प्राइस मूवमेंट है दोस्तों, ये आज की डेट पे जो प्राइस चल रहा है Infosys का, ये सबसे ज़्यादा अच्छा प्राइस है दोस्तों, डिसेंट प्राइस है Infosys के अंदर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का। और Infosys जैसे शेयर में दोस्तों आप बिल्कुल भी ये मौका गंवाना नहीं, बिल्कुल भी गंवाना नहीं, क्योंकि इस Infosys का ये जो रेंज है, ये जो 1300 से लेकर 1310, इसके नीचे जाना दोस्तों बिल्कुल ही नामुमकिन है, क्योंकि Infosys का share price का जो मूवमेंट है, जो मेरा ऑब्जर्वेशन है, जो मेरा एक्सपीरियंस है, यहाँ पे मैं आपके साथ वही शेयर कर रहा हूँ। बाकी आप मेरे साथ डिसएग्री भी कर सकते हो। देखिए इसका ये एक साल का चार्ट पैटर्न है, share price में जंप, फिर से देखिए करेक्शन, फिर से देखिए जंप, फिर से देखिए करेक्शन, फिर से देखिए जंप, फिर से देखिए करेक्शन, फिर से देखिए जंप, करेक्शन। अब इसके बाद दोस्तों Infosys का फिर क्वार्टर वन का भी रिजल्ट आएगा, जून महीना जब खत्म होगा उसके बाद, तो उसके बाद दोस्तों ये share price में और ज़्यादा तेज़ी आएगा। तो ये करेक्शन की पीरियड आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं चाहिए, बल्कि आपको Infosys जैसे क्वालिटी स्टॉक में निवेश करने का टाइम है। तो दोस्तों होपफुली आपको समझ आ गया मैं क्या कहना चाहता हूँ। चलिए आज की डेट में कैसा कारोबार हुआ वो भी फटाफट देख लेते हैं। तो मैं एनएसई की वेबसाइट के ऊपर आ चुका हूँ। देखिए Infosys का share price आज भले ही नेगेटिव में क्लोजिंग दिया, बट देखिए मार्केट बंद होने के बाद भी ढाई हज़ार के करीब माल यहाँ पे ये मॉडल लग चुका है। करीबन आज ट्रेड हुआ है टोटल पचास लाख क्वांटिटी का शेयर, उनमें डिलीवरी उठाया जा चुका है छब्बीस लाख क्वांटिटी का शेयर। क्वालिटी स्टॉक है तो पचपन परसेंट के आसपास यहाँ पे डिलीवरी देखने को मिलता है। तो दोस्तों वीडियो एंड करने से पहले एक चीज़ मैं आपको बता के रखना चाहता हूँ, ये जो मैं आपको सिखाया ये बस एक लर्निंग पर्पस, आप कोई भी डिसीजन लेने से पहले आप अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से ज़रूर कंसल्ट कर लेना। दोस्तों वीडियो को यहीं पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जरूर, वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।